हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, welcome है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जितने भी आईटीआई के स्टूडेंट हैं जिन्होंने एडमिशन के लिए फॉर्म फिल किया था उनको पता है कि जो फाइनली आप लोग का मेरिट लिस्ट जारी कर दिया गया है। जी हाँ, तो मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि आप लोग का यदि नाम आ चुका है मेरिट लिस्ट में तो आप लोग को कैसे पता चलेगा कि आपका कौन सा कॉलेज जो है अलाउ किया गया है। जी हाँ, कौन से कॉलेज में आप एडमिशन ले सकते हैं। और यदि आपका जो है कॉलेज मिला है वो बेहतर नहीं है, आपको पसंद नहीं है, अब आपको किसी और अच्छे कॉलेज में एडमिशन लेना है तो आप किस तरीके से उस कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, उसको चेंज कैसे आप कर सकते हैं। जी हाँ, तो स्टेप बाय स्टेप करके मैं सारी जानकारी आपको देने वाली हूँ, तो वीडियो को आप अंत तक देखिए। यदि आपका जो है मेरिट लिस्ट में नेम आ चुका है, अगर नहीं भी आया है तो सेकेंड राउंड में जरूर आ जाएगा आप लोग का नाम। जो भी स्टूडेंट है जिनका अभी तक जो है फर्स्ट राउंड में नेम नहीं आया है वो घबराए नहीं, क्योंकि अभी बहुत सारे दो तीन जो है राउंड निकलता है, तो अभी सेकेंड राउंड में हो सकता है इससे जो कम मार्क्स वाले जो स्टूडेंट है उनका ज़रूर से आ जाएगा। फिर उसमें भी जिन स्टूडेंट का नहीं आया होगा तो थर्ड राउंड में पक्का आ जाएगा। जी हाँ, तो सभी स्टूडेंट जो है वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि ये वीडियो जो है खास होने वाली है आप लोगों के लिए कि इसके बाद यदि आप लोग का नाम आ जाता है तो क्या करना है, आप लोग को कैसे प्रोसेस किया जाएगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि आपको इस जो है साइट पे आ जाना है, मैं इसका लिंक भी दे दूंगी, डायरेक्ट इस पेज पे आप आ जाइएगा, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स आप दोस्तों यहाँ पे आपको एक चीज़ और ध्यान देना है फ्रेंड्स कि पाँच दस दो हज़ार बीस जिन स्टूडेंट का हो चुका है, मेरिट लिस्ट में नेम आ चुका है, वो पाँच दस दो हज़ार बीस से पहले पहले जो है आप लोग अपने अपने कॉलेज चले जाइए जहाँ पे आपको अलाउ किया गया है। तो मैं आपको यहाँ पे लाइव प्रूफ के साथ दिखाऊंगी कि कौन सा कॉलेज एक स्टूडेंट का जो मेरे पास रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ भी है उनका जो है मैं ओपन करके आपको बताऊंगी किस तरीके से आपका जो है कॉलेज शो करेगा। उस कॉलेज में आपको पाँच तारीख से पहले पहले चले जाना है। जी हाँ, पाँच दस से पहले पहले आपको रिपोर्टिंग कर लेना है, नहीं तो आपका जो एडमिशन कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे साफ साफ डेट को डिक्लेयर कर दिया गया है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हो रजिस्ट्रेशन नंबर जो है मैंने पहले से डाल रखा है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल देना है आपको भी। उसके बाद जो है यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे डेट, उसके बाद यहाँ पे जो है मंथ और ईयर यहाँ डाल के सबमिट पे जो है क्लिक कर देना है। तो चलिए हम जो है सबमिट पे क्लिक कर लेते हैं। उसके बाद जो है इनका जो भी अलाउ किया गया है वो सारा डिटेल्स आपको शो कर देगा। आप दोस्तों फ्रेंड्स यहाँ पे जो है ओपन हो चुका है। इन्होंने जो है कमेंट में मुझे अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ दिए थे, जो बोल रहे थे कि मैम मेरा चेक करके बता दीजिए, तो मैंने इनका जो है चेक करके यहाँ पे आप दोस्तों आपको भी यहाँ पे शो कर रहा होगा। फ्रेंड्स आपको सबसे पहले यहाँ पे देखना है पंजीकरण संख्या, मैं आपको जूम करके भी दिखा देती हूँ। आप दोस्तों फ्रेंड्स यहाँ पे जो है पंजीकरण संख्या पहले आपका शो करेगा, उसके बाद प्रवेश प्रकार आपका शो करेगा कि आपको जो है यदि आपने सिर्फ गवर्नमेंट में फॉर्म फिल किया था तो आपको सिर्फ जो है गवर्नमेंट ही मिलेगा, लेकिन हो सकता है आपने गवर्नमेंट प्राइवेट दोनों में किया था तो हो सकता है आपको प्राइवेट भी मिल सकता है या फिर गवर्नमेंट भी मिल सकता है। तो इनका जो है गवर्नमेंट मिल चुका है, जो कि बहुत अच्छी बात है। प्रवेश प्रकार जो है गवर्नमेंट मिला है फ्रेंड्स।
उसके बाद नीचे, उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ दोस्तों व्यवसाय आपको दिखेगा, यानी कि जो है इनका कंप्यूटर ऑपरेटर का है। जी हाँ, computer operator and programming assistant. उसके बाद यहाँ पे जो है डेट ऑफ बर्थ, स्थानीय आरक्षण, जन्म तिथि वगैरह यहाँ पे आपको शो कर देगा। सारा कुछ आप लोग को देख लेना है। आवंट यहाँ देख सकते हो आवंटित है, वर्ग है जनरल। उसके बाद फ्रेंड्स आप लोग को कैसे पता चलेगा कि आपका जो है कौन सा कॉलेज अलाउ किया गया है, यहाँ पे आपका नाम शो करेगा, पिता का नाम और ग्रुप यहाँ पे A S C V T. जी हाँ, इनका जो एस सी वी टी में हुआ है। उसके बाद नीचे जो है ऐसे ही कुछ थोड़ा बहुत यहाँ पे अपडेट दिया रहता है। सो फ्रेंड्स सबसे मेन चीज़ यहाँ पे आप दोस्तों यहाँ पे संस्थान, जी हाँ यही है जो कि आपका कॉलेज, इनका जो भी ये है सौरभ कुमार है, इनका नाम सौरभ कुमार है। उनका जो है कौन सा संस्थान है, अब दोस्तों गवर्नमेंट आईटीआई, अब दोस्तों यहाँ पे मुजफ्फरपुर नगर, जी हाँ यानी कि गवर्नमेंट आईटीआई इनको मिला है मुजफ्फरपुर नगर चार सौ अंठावन, इसी में इनको जो है एडमिशन मिलेगा, यही इनको जो है अलाउ किया गया। अगर ये जो स्टूडेंट हैं सौरभ कुमार, उनका अगर चेंज करना है, अगर उनको इस कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना है, या फिर आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम हो सकता है, बहुत सारे स्टूडेंट जो है कमेंट में पूछ रहे थे कि मैम मुझे जो है कॉलेज को चेंज करना है तो क्या करें उसके लिए। तो उसके लिए फ्रेंड्स एक जो है अपवर्ड का ऑप्शन आता है। जी हाँ, जैसे ही ऑप्शन उसका आ जाता है मैं वीडियो तुरंत बना दूंगी और आपको स्टेप बाय स्टेप करके बताऊंगी कि उसमें जो है किस तरीके से आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा। बिल्कुल फ्री में, आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ेगा। जी हाँ, तो एक अपवर्ड का ऑप्शन आता है, अपवर्ड मूवमेंट, उसमें आपको फॉर्म फिल करना पड़ता है। आप उसके बाद फॉर्म फिल करने के बाद आपको वहाँ पे बताना होता है कि मुझे जो है कोई और कॉलेज अपना जो है यहाँ पे पंजीयन संख्या वगैरह वहाँ पे डाल के उसके बाद आपको कॉलेज का ऑप्शन दिया जाएगा। जी हाँ, कॉलेज का ऑप्शन आपको मिलेगा कि कौन कौन से ऐसा कॉलेज है जिसमें कि अभी तक सीट फुल नहीं हुआ है, सीट बचा हुआ है और उसमें आपको एडमिशन मिल सकता है, तो उसका ऑप्शन दिया जाएगा। तो आपको जो भी पसंद आएगा अपने मनपसंद से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको उस कॉलेज में जाना है, वहाँ जाने के बाद आपको पता करना है कि उसमें आपको एडमिशन मिल सकता है या नहीं मिल सकता है। तो यही प्रोसेस है जो कि आप लोग जो है अपने कॉलेज को चेंज कर सकते हैं अगर आप लोग करना चाहते हैं। अगर आप एक चीज़ और आपको बता दूं फ्रेंड्स कि यदि आपको जो है बेहतर कॉलेज मिल मिल चुका है, यानी कि मैं आपको बता दूँ जैसे कॉलेज जो है बहुत सारे ग्रुप ग्रुप में बटा होता है, जैसे ए ग्रुप हो गया, बी ग्रुप और सी ग्रुप मान लीजिए, तो आपको यदि फ्रेंड्स ए ग्रुप आपको मिला है तो आप जो है चेंज नहीं कर सकते। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होते जो कि पूछते हैं कि मुझे ए ग्रुप का जो है कॉलेज मिल चुका है, यानी कि बहुत अच्छा बेहतर कॉलेज मिल चुका है, लेकिन वो जो है उनको थोड़ा दूर पड़ रहा है कॉलेज, तो नज़दीक के कॉलेज यानी कि बी ग्रुप वाले कॉलेज में वो एडमिशन लेना चाहते हैं। तो ऐसा नहीं होता है, अगर आपको बेहतर कॉलेज पहले से मिल चुका है तो आप जो है उससे नीचे वाले कॉलेज में नहीं जा सकते।
तो ऐसा नहीं होगा। लेकिन फ्रेंड्स आपको यदि बी ए ग्रुप हो गया, बी ग्रुप और सी ग्रुप, यदि आपको बी ग्रुप का कॉलेज मिला है, आप ए ग्रुप में जाना चाहते हैं तो ये आपका हो सकता है। या फिर यदि आपका सी ग्रुप का मिला है, बहुत ही जो है कम बेहतर नहीं उतना है आपके लिए, तो आप बी में भी जा सकते हैं और ए में भी एडमिशन ले सकते हैं, तो ये आपके साथ हो सकता है। तो यदि आप लोग को अच्छा कॉलेज नहीं अलाउ किया गया तो आप लोग जो है ज़रूर फॉर्म फिल कर दीजिएगा। मैं आपको बता दूँगी जैसे ही उसका ऑप्शन दिया जाता है वेबसाइट पे, तो मैं आपको बता दूंगी कैसे आपको फॉर्म फिल करना है, किस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी मैं दे दूंगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं करिएगा, बेल आइकन को प्रेस नहीं करिएगा तो नेक्स्ट वीडियो जो है मेरा आपके पास नहीं पहुंचेगा, आपको जो है परेशानी हो सकती है। तो चैनल को आप सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए और जो है बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और फ्रेंड्स दोस्तों वीडियो को शेयर भी जरूर कर दीजिएगा, ताकि आपके दोस्त को भी ऐसी कोई दिक्कत आ रही है तो उनको भी हेल्प मिल जाएगी इस वीडियो से। और कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लीजिएगा। सो फ्रेंड्स आप दोस्तों यहाँ पे जो है पूरा इस तरीके से ही आपका, यदि आपका नेम आ चुका है मेरिट लिस्ट में तो इस तरीके से आपका पूरा का पूरा शो कर देगा। यहाँ पे आपका फोटोज़ भी शो कर देगा। तो इस तरीके से आप जो है अपना चेक कर लीजिए मेरिट लिस्ट। अगर आपने अभी तक नहीं किया है, अगर कर लिए हैं, नेम आ गया है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कौन कौन से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका कि नेम आ चुका है और कौन से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका नेम नहीं आया है फ्रेंड्स, तो वो भी जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। घबराने की जरूरत नहीं, जैसे ही सेकेंड राउंड का मेरिट लिस्ट निकलता है मेरे चैनल के माध्यम से सबसे पहले आपको जानकारी मिलेगी। सेकेंड राउंड, थर्ड राउंड, अभी जो है दो तीन राउंड जो है निकलने वाला है। मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि लास्ट का जो होता है वो भी निकलेगा, यानी कि इसके बाद जो है तीन राउंड और भी निकलेगा। तो जितने स्टूडेंट है सभी का एडमिशन मिल जाएगा। कोई भी जो ऐसे स्टूडेंट नहीं है जिनका एडमिशन नहीं होगा, बहुत कम ही ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनका कि नेम नहीं आएगा। तो आप लोग घबराएं नहीं। जो फर्स्ट राउंड का होता है उनमें जो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट मार्क मार्क्स के स्टूडेंट होते हैं, जैसे कि एटी परसेंट से ऊपर वाले जो भी स्टूडेंट होते हैं उनका फर्स्ट राउंड में जो है बहुत ही ईजी वे में हो जाता है। एटी परसेंट से नीचे वाले जितने स्टूडेंट हैं उनका थोड़ा सा जो है सेकेंड राउंड थर्ड राउंड में आप लोग का आ जाएगा। तो आप लोग घबराए नहीं, जल्दी ही सेकेंड राउंड निकलेगा तो मैं वीडियो ज़रूर बना दूंगी और आप लोग को जो है हेल्प मिल जाएगी उससे। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।